जय माता रानी दोस्तों, Neeta Vikram चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त नीता। माता रानी के नाम का जयकारा लगाएं। कमेंट सेक्शन में जय माता रानी अथवा ओम नमो नारायणाय अवश्य लिखिए। श्री हरि विष्णु की असीम कृपा आपको इससे प्राप्त होगी। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ वैशाख शुक्ल पक्ष की पूर्णमासी का व्रत 6 मई को रखना है या 7 मई को। साथ ही साथ मैं आपको एक अचूक उपाय बताऊंगी जिसे एक चुटकी हल्दी से आप कर सकते हैं। इस व्रत को करने से गरीबी आपके घर का रास्ता भूल जाएगी, माँ लक्ष्मी की असीम कृपा आप पे होगी, नौकरी, घर बार संबंधी हर तरह की दिक्कतें दूर हो जाएंगी। आपके जीवन में यदि विवाह में किसी भी तरह का कोई कष्ट है, संतान संबंधी कोई कष्ट है, हर तरह के कष्टों से आपको मुक्ति मिलेगी इस उपाय को करने मात्र से। दोस्तों, हल्दी हल्दी सुख और सौभाग्य का प्रतीक है। पूजा में इसका विशेष तौर पे प्रयोग करा जाता है और इसके प्रयोग करने के साथ इस छोटे से उपाय को करने से आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। दोस्तों, इस वर्ष वैशाख शुक्ल पक्ष की पूर्णमासी का व्रत आपको 7 मई 2020 की तारीख को करना है। यह गुरुवार का दिन है। इस दिन दोस्तों बुद्ध पूर्णमासी भी है, भगवान बुद्ध का अवतरण या जन्म का दिवस भी है। इस दिन पे दोस्तों आप पूजन करेंगे और भक्तिभाव के साथ श्री हरि विष्णु को याद करेंगे। जो लोग इस दिन व्रत कर रहे हैं, सुबह के समय जल्दी उठ जाएं, श्री हरि विष्णु के नाम का जाप करते हुए स्नान इत्यादि से निवृत्त हों। उसके बाद अपने घर के आसपास लगे हुए पीले पुष्पों को एकत्रित करें, तुलसी को एकत्रित करें और विष्णु भगवान का भक्ति भाव के साथ पूजन करें। हाथ में थोड़ी सी तिल के दाने और थोड़ी हल्दी इत्यादि लेके श्री हरि विष्णु भगवान के सामने संकल्प करें, हे श्री हरि विष्णु भगवान, हमारे पूर्णमासी के व्रत को आप ग्रहण करें और हमारी पूजा का पूर्ण फल हमें प्राप्त हो। दोस्तों, इस दिन कई लोग सत्यनारायण भगवान का पूजन करते हैं, कथा सुनते हैं। घर में आटे का प्रसाद बनाकर आटे से भुनी हुई पंजीरी का प्रसाद और पंजी और पंचामृत इत्यादि बना के विष्णु भगवान का पूजन करते हैं। इस तरह से भी आपके व्रत का उत्तम फल आपको प्राप्त होता है। दोस्तों, परंतु इस दिन गुरुवार का दिन है तो इस दिन पे आप विशेष पूजन कर सकते हैं। एक चुटकी हल्दी ले लीजिए और एक लोटे में पानी लेके उसमें थोड़ी सी हल्दी, चने की दाल और थोड़ा सा गुड़ डाल के पूजन करने के पहले या पूजन करने के बाद कभी भी दिन के समय में आप यह पानी यदि आप केले की जड़ में डालते हैं तो इससे आपको विशेष फल की प्राप्ति होती है, क्योंकि ऐसा बताया जाता है गुरुवार के दिन केले की जड़ का पूजन करने से, चने की दाल और गुड़ इत्यादि डालने से विष्णु भगवान साक्षात आपको आशीर्वाद देते हैं। तो दोस्तों, यह है पहला उपाय जिसे आप कर सकते हैं। इससे आपके घर में श्री हरि विष्णु की कृपा अत्यंत रूप से होगी। तो दोस्तों, विष्णु भगवान की कृपा पाने के लिए यह पहला उपाय अवश्य करें। अब इसके बाद जो लोग पूर्णमासी का व्रत रखते हैं और शाम के समय शिव जी का पूजन करते हैं मंडप इत्यादि लगा के, वह अपने घर में सफ़ेद रंग के पुष्प ले आएँ और सफ़ेद रंग के सभी सामानों का वहाँ पे व्यवस्था करें। सफ़ेद रंग के कपड़े पहन सकते हैं आप और पूजन में आप चावल, शक्कर, दूध, दही इत्यादि से बनी हुई खीर रख सकते हैं और पंचामृत रख के इस पूजन को आप कर सकते हैं। सबसे पहले शिव भगवान की पिंडी अर्थात शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए, माँ लक्ष्मी को भी पूजन करना चाहिए और गणेश भगवान का वंदन करते हुए पूजा प्रारंभ करनी चाहिए। गणपति जी का ध्यान करें, सभी देवी देवताओं का ध्यान करके पूजा प्रारंभ करें और उसके बाद आप शिव जी का अभिषेक करें, माता पार्वती का पूजन करें, भक्ति भाव से भगवान का पूजन करें और फिर उसके बाद धूप, दीप, नैवेद्य इत्यादि अर्पित करना चाहिए। इस दिन आप खीर का भोग लगा के आप शिव जी को इसका प्रसाद दे सकते हैं और उसके बाद में माँ लक्ष्मी को भी खीर का भोग लगाना अत्यंत हितकर होता है। और साथ ही साथ आप जो रात में चंद्र उदय होगा उस समय पे भी आपको पूजन करना है। दोस्तों, चंद्रोदय के समय पूजन करने के लिए एक लोटा जल में थोड़ा सा कच्चा दूध, बिना उबला हुआ दूध, साबुत चावल, थोड़ी सी मिश्री और पानी, गंगा जल इत्यादि डाल के आप इससे चंद्र भगवान को अर्घ दें। इस तरह पूजन करने से आपका पूजन भली भांति पूर्ण हो जाता है। परंतु दोस्तों, सुबह के समय जब आप पूजन करें, सुबह सुबह आप जब श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी का पूजन करें उस समय पे आप हल्दी का उपाय ज़रूर कर लें। एक चुटकी हल्दी अपनी हथेली पे ले, बाएं हाथ के हथेली पे ले लें और उसमें थोड़ा सा पानी मिला लें। यदि आपके पास केसर है तो केसर डाल लें, नहीं भी है तो मत डालिए। और इससे अपने मस्तक पर आपको तिलक करना है। पर तिलक करने की विधि क्या है अब मैं आपको वो बता दूं। आप अपनी नाभि से ये तिलक करना प्रारंभ करेंगे। सबसे पहले आप अपनी नाभि पे तिलक करेंगे। नाभि दोस्तों हमारे शरीर का जो स्थान होता है, जो हमारे शरीर को संतुलन प्रदान करता है। तो इस तरह से आप नाभि पे सबसे पहले तिलक करेंगे। उसके बाद आपका हृदय स्थान है, वहाँ पे बीचों बीच आप हृदय स्थान में तिलक करिए। फिर अपने गले पे सामने की तरफ आप थोड़ा सा तिलक करिए। यदि आपने व्रत रखा है तो दोस्तों अपनी जीभा पे हल्दी का तिलक मत करिए, परंतु यदि आपका व्रत नहीं है तो आप अपनी जीभ पे भी इस तिलक को कर सकते हैं। और उसके बाद हाथ धोना चाहिए, क्योंकि हाथ क्या हो जाएगा, झूठा हो जाएगा। फिर अपना हाथ धो लें वहाँ पे पानी से और उसके बाद फिर से थोड़ा हल्दी और केसर का जो तिलक है उसे लें और उससे अपने मस्तक के बीच में ऊपर की तरफ उंगली ले जाते हुए इस तिलक को करिए। जिन लोगों के काम नहीं बन रहे थे, जिन्हें लोग बाग परेशान करते हैं, लोग उनका मजाक उड़ाते हैं, उनके ऊपर नौकरी में किसी भी तरह का संकट रहता है, अपनी बात नहीं रख पाते हैं, सफलता नहीं मिलती है, उन लोगों के लिए ये उपाय विशेष तौर पे फ़ायदा करता है। ख़ासतौर पे जो बच्चे पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, जिन्हें बाहर जाके लोगों से मिलना पड़ता है और उन्हें ऐसा लगता है कि उनकी बात और लोग ध्यान से नहीं सुनते, ये उपाय ज़रूर करिए। एक चुटकी हल्दी का यह उपाय आप गुरुवार के दिन भी कर सकते हैं, पूर्णमासी के दिन भी कर सकते हैं और एक बार यदि आप शुरू करके प्रतिदिन इस उपाय को कम से कम एक से डेढ़ महीना आप करके देखिए। पहली बात, आपके कॉन्फिडेंस अच्छा हो जाएगा। दूसरी बात, आप लोगों के सामने अपनी बात को अच्छे से रख पाएंगे और लोग आपकी बात सुनेंगे भी। इस उपाय का दोस्तों बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। श्री हरि विष्णु की असीम कृपा आपको प्राप्त होती है जो लोग हल्दी का तिलक अपने मस्तक पर लगाते हैं उनको। चलिए दोस्तों, अब आपको आज मैं पूर्णमासी के व्रत की कथा सुना देती हूँ। तो सबसे बोलिए, पहले बोलिए श्री कृष्ण भगवान की जय और अपने हाथों में थोड़ा सा तिल और हल्दी और पीले पुष्प ले लीजिए और इस कथा को सुनना प्रारंभ कर दीजिए। द्वापर युग के समय की बात है। यशोदा जी ने कृष्ण जी से कहा, हे कृष्ण, तुम सारे संसार के उत्पन्न करता हो, पोषण तथा उनके संहार करता हो। आज कोई ऐसा व्रत मुझसे कहो जिसके करने से मृत्युलोक में स्त्रियों को विधवा होने का भय न रहे। यह व्रत सभी मनुष्यों की मनोकामनाएं पूरी करने वाला हो। श्री कृष्ण कहने लगे, हे माता, आपने अति सुंदर प्रश्न किया है। मैं आपसे ऐसे ही व्रत को सविस्तार कहता हूँ। सौभाग्य की प्राप्ति के लिए स्त्रियों को द्वात्रिशत यानी बत्तीस पूर्णमासी का व्रत करना चाहिए। इस व्रत को करने के लिए स्त्रियों को सौभाग्य संपत्ति की प्राप्ति होती है। अचल सौभाग्य देने वाला तथा भगवान शंकर के प्रति मनुष्य मात्र की भक्ति को बढ़ाने वाला। यशोदा जी कहने लगी, हे कृष्ण, सर्वप्रथम इस व्रत को मृत्युलोक में किसने किया, इसके विषय में विस्तार पूर्वक मुझसे कहो। श्री कृष्ण जी कहने लगे, इस भूमंडल पर एक अत्यंत प्रसिद्ध राजा चंद्रहास से पालित अनेक प्रकार के रत्नों से परिपूर्ण कातिका नाम की एक नगरी थी। वहाँ पर धनेश्वर नाम का एक ब्राह्मण था और उसकी स्त्री अति सुशील रूपवती थी। दोनों ही उस नगरी में बड़े प्रेम के साथ रहते थे। घर में धन धान्य आदि की कमी नहीं थी। उनको एक बड़ा दुख था, उनकी कोई संतान नहीं थी। इस दुख से वे अत्यंत दुखी रहते। एक समय बड़ा तपस्वी योगी उस नगरी में आया। वह योगी उस ब्राह्मण के घर को छोड़कर बाकी सभी घरों से भिक्षा लिया करता था। रूपवती से वह भिक्षा नहीं लिया करता था। उस योगी ने एक दिन रूपवती से भिक्षा न लेकर किसी अन्य से घर से भिक्षा लेकर गंगा किनारे जाकर उस भिक्षा के अन्न को प्रेम पूर्वक खा रहा था कि धनेश्वर ने योगी का यह सब कार्य किसी प्रकार देख लिया। अपनी भिक्षा के अनादर से दुखी होकर धनेश्वर योगी से बोला, महात्मन, आप सब घरों से भिक्षा लेते हैं परंतु मेरे घर से कभी भिक्षा नहीं लेते, इसका क्या कारण है? योगी कहने लगा कि निपुत्र के घर का भीख पतितों के अन्न के तुल्य होता है। जो पतितों का अन्न खाता है वह भी पतित हो जाता है। चूँकि तुम निपुते हो, अतः पतित हो जाने के भय से मैं तुम्हारे घर से भिक्षा नहीं लेता हूँ।
धनेश्वर यह बात सुनकर अपने मन में बहुत दुखी हुआ और हाथ जोड़कर योगी के पैरों में पड़ गया तथा अंतर्भाव से कहने लगा, हे महाराज, आप ही इसका कोई उपाय बताएँ जिससे मुझे संतान की प्राप्ति हो। आप सर्वज्ञ हैं, मुझ पर अवश्य कृपा कीजिए। धन की मेरे घर में कोई कमी नहीं है, परंतु मैं संतान न होने के कारण अत्यंत दुखी हूँ। मेरे इस दुख का हरण करिए। आप सामर्थ्यवान हैं। यह सुनकर योगी कहने लगे, हे ब्राह्मण, तुम चंडी की आराधना करो। घर आकर उसने अपनी स्त्री से सभी वृत्तांत कहा और स्वयं तप करने के निमित्त वन को चला गया। वन जाकर उसने चंडी की उपासना की, उपवास किया। चंडी ने सोलहवें दिन उसको स्वप्न में दर्शन दिए और कहा, धनेश्वर, जा तेरा पुत्र होगा, परंतु सोलह वर्ष की आयु में वह मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा। यदि तुम दोनों स्त्री पुरुष बत्तीस पूर्णमासी का व्रत विधिपूर्वक करोगे तो वह दीर्घायु हो जाएगा। जितनी तुम्हारी सामर्थ्य हो आटे के दिए बनाकर शिवजी का पूजन करना, परंतु पूर्णमासी को बत्तीस हो जाने चाहिए। प्रातः होने पर इस स्थान के समीप तुम्हें एक आम का वृक्ष दिखाई देगा। उस पर चढ़कर एक फल तोड़कर शीघ्र अपने घर चले जाना, अपनी स्त्री को सब वृत्तांत कहना। ऋतु स्नान के पश्चात वह स्वच्छ होकर इस फल को खाएगी, तब भगवान शंकर की कृपा से उसे गर्भ हो जाएगा। जब वह ब्राह्मण प्रातःकाल उठा, उसे उस स्थान के समीप एक आम का वृक्ष दिखाई दिया। उस पर चढ़कर उस फल को उसने तोड़ने की कोशिश करी, परंतु वह कई बार प्रयत्न करने के बाद भी उस फल पर चढ़कर आम को नहीं तोड़ पा रहा था। तब ब्राह्मण को बहुत चिंता हुई। उसने विघ्न विनाशक श्री गणेश जी की वंदना की। हे दयानिधे, हे दयाविंदो, अपने भक्तों के विघ्नों का नाश करो, उनके मंगल कार्यों को पूरा करो। दुष्टों का नाश करने वाले, रिद्धि सिद्धि को देने वाले, हे गणपति भगवान, मुझ पे कृपा करो जिससे कि मैं यह फल तोड़ सकूँ। धनेश्वर पर श्री गणेश भगवान की कृपा हुई और धनेश्वर ने उस आम के फल को तोड़ लिया। इसके बाद वह उसे लेकर अपने घर को चल दिया। घर आकर उसने अपनी स्त्री को सभी बात बताई। स्त्री जब ऋतु स्नान से निवृत्त हुई, उसने उस फल को खाया, जिसे खाने से वह गर्भवती हुई। देवी की असीम कृपा हुई, उसे एक अत्यंत सुंदर पुत्र की प्राप्ति हुई, जिसका नाम देवी दास रखा गया। माता पिता के हर्ष का कोई ठिकाना ना रहा, परंतु माता पिता बहुत ही दुखी थे क्योंकि उनके बर, उनके पुत्र की अल्पायु थी। अतः उन दोनों ने ही इसलिए दुर्गा जी की आज्ञा के अनुसार उन दोनों ने बत्तीस पूर्णमासी का व्रत रखना प्रारंभ कर दिया, जिससे उनके पुत्र बड़ी आयु वाला हो जाए। वह बालक शुक्ल पक्ष के चंद्रमा की भांति अपने पिता के घर में बढ़ने लगा। भवानी की कृपा से वह बालक बहुत ही सुंदर, सुशील और विद्या पढ़ने में निपुण हो गया। सोलहवां वर्ष लगते ही देवीदास के माता पिता को बड़ी चिंता हो गई, कहीं उनके सामने उनके पुत्र की मृत्यु न हो जाए। इसलिए उन्होंने अपने मन में विचार किया, यदि यह दुर्घटना उनके सामने होगी तो वह इसे सहन नहीं कर सकेंगे। उन्होंने देवीदास के मामा को बुलवाया और कहा कि हमारी इच्छा है देवीदास एक वर्ष तक काशी में जाकर विद्या अध्ययन करे।
उसको अकेला नहीं छोड़ सकते, इसलिए तुम उसके साथ चले जाओ। एक वर्ष के पश्चात उसे वापस ले आना। सब प्रबंध करके उन, उसके माता पिता ने काशी जाने के लिए देवीदास को एक घोड़े पर बैठाकर उसके मामा के साथ कर दिया। किंतु यह सब बातें मामा और किसी और से नहीं की। धनेश्वर ने सपत्निक सहित पुत्र की मंगल कामना और दीर्घायु के लिए भगवती दुर्गा की आराधना और पूर्णमासियों का व्रत करना आरंभ कर दिया। इस प्रकार बराबर बत्तीस पूर्णमासी व्रत पूरा किया। कुछ समय के पश्चात एक दिन वह दोनों मामा भांजा मार्ग में रात्रि बिताने के लिए एक ग्राम में ठहरे। उसी ग्राम की एक ब्राह्मण की अत्यंत सुंदर विदुषी सुशील गुणवती कन्या का विवाह होने वाला था। जिस धर्मशाला के अंदर वर और उसकी बारात ठहरी हुई थी, उसी धर्मशाला में देवीदास और उसके मामा भी ठहरे हुए थे। संयोगवश कन्या का तेल आदि चढ़ाकर मंडप इत्यादि कृत्य किया गया। लग्न के समय वर की तबीयत खराब हो गई। वर के पिता ने अपने कुटुंबियों से परामर्श किया, निश्चय किया कि देवीदास मेरे पुत्र जैसा ही सुंदर है, मैं इसके साथ लगन करा दूं और बाद में विवाह के अन्य कार्य मेरे लड़के के साथ हो जाएंगे। ऐसा सोचकर वह देवीदास के मामा से जाकर बोला, तुम थोड़ी देर के लिए अपने भांजे को हमें दे दो, जिससे विवाह व लगन सब कृत्य सुचारू रूप से हो सके। तब मामा कहने लगा, जो कुछ भी मधुपर्क आदि कन्यादान के समय वर को मिलेंगे वह सब हमें दे दिए जाएं, तो मेरा भांजा इस बारात का दूल्हा बन जाएगा। यह बात वर के पिता ने स्वीकार कर ली और अपना भांजा वर करने के लिए भेज दिया। उसके साथ सब विवाह कार्य रात्रि में विधिपूर्वक संपूर्ण हुए। पत्नी के साथ वह भोजन न कर सका और अपने मन में सोचने लगा, न जाने यह किसकी स्त्री होगी। वह एकांत में इसी सोच में विश्वास अपनी श्वास नहीं ले पा रहा था। आंखें खोली तो आंखों में भी आंसू आ गए। तब वधू ने पूछा, क्या बात है, आप इतने उदास और दुखी क्यों हैं? तब उसने सभी बातें जो वर के पिता और मामा के बीच में हुई थी उसे बता दी। तब कन्या कहने लगी, ब्रह्म विवाह के विपरीत कैसे हो सकता है? देव ब्राह्मण अग्नि सबके सामने मैंने आपको अपना पति बनाया है, इसलिए आप ही मेरे पति हैं। मैं आपकी ही पत्नी रहूंगी, किसी अन्य के साथ कदापि नहीं जाऊंगी। तब देवीदास ने कहा कि ऐसा मत करिए, मेरी आयु बहुत ही कम है, आप मेरे पश्चात क्या करेंगी, आपकी क्या गति होगी, इस पर आप अच्छे से विचार कर लीजिए। परंतु दृढ़ विचार वाली वह स्त्री बोली कि आपकी जो गति होगी वही मेरी भी होगी। हे स्वामी, आप उठिए और भोजन करिए, आप निश्चय ही भूखे होंगे। इसके बाद देवीदास और उसकी पत्नी दोनों ने भोजन किया। शेष रात्रि वह सो नहीं पाए। प्रातः चार बजे देवीदास ने अपनी पत्नी को तीन नगों से जड़ी हुई एक अंगूठी दी, एक रुमाल दिया। हे प्रिय, इसे ले लो, संकेत समझकर स्थिर चित्त वाली हो जाओ। मेरा मरण जीवन आ, कैसा है, इसके लिए तुम एक पुष्प वाटिका बता लो, जिसमें सुगंधित पुष्प वाली नव मल्लिका को लगाना, उसको प्रतिदिन जल से सींचा करना, आनंद से खूब खेला कूदा करना। जिस समय जिस दिन मैं मर जाऊंगा उस समय उस पुष्प वाटिका के सभी पुष्प सूख जाएंगे।
और यदि मैं जीवित रहूँगा तो वह सभी हरे भरे रहेंगे। इस बात का निश्चय करके समझ लेना कि इसमें कोई संशय नहीं है। यह समझाकर वह चला गया। प्रातः होते ही वहाँ पर बाजा गाजे के साथ बारात आई। विवाह कार्य समाप्त कराने के लिए वर तथा सभी बाराती मंडप में आए। तो कन्या ने वर की भली प्रकार से देखकर अपने पिता से कहा, यह मेरे पति नहीं है। मेरा पति वही है जिसके साथ रात्रि में मेरा पाणी ग्रहण हुआ है। इसके साथ मेरा विवाह नहीं हुआ। यदि यह वही वही है तो बताए कि इसे क्या क्या सामान मधुपर्क में और कन्यादान के समय मिले थे। मैंने भूषण इत्यादि जो दिए हैं वह सभी दिखाए। रात में मैंने क्या गुप्त बातें करी वह भी सब सुनाए। पिता के ऐसे कथन अनुसार वर को बुलाया गया। तब वर ने कहा, वह इस बारे में कुछ भी नहीं जानता और बारात वहाँ से लज्जित होकर चली गई। भगवान श्री कृष्ण बोले, हे माता, इस प्रकार देवीदास काशी विद्या अध्ययन के लिए चला गया। जब कुछ समय बीता और काल से प्रेरित हो, एक सर्प रात्रि में उसको डसने के लिए वहाँ आया। उस विषधर के प्रभाव से उस पूरे शयन के चारों ओर विष की ज्वाला से विषैला हो गया। परंतु व्रतराज के प्रभाव से वह उसे काट न पाया, क्योंकि पहले ही उसकी माता ने बत्तीस पूर्णमासी का व्रत करा था। इसके बाद मध्यान्ह के समय काल भी वहाँ आया, उसके शरीर पर पड़ा, परंतु भगवान की कृपा से पार्वती जी उस समय वहाँ से निकली और शंकर जी से बोली कि कृपा करिए और इसे बचा लीजिए। इसकी माता ने बत्तीस पूर्णमासी का व्रत किया है, अब आप इसे प्राणदान दे दीजिए। भवानी के कहने पर भक्त वत्सल भगवान श्री शिव जी ने उसे प्राणों का दान दे दिया और उसके व्रत के प्रभाव से काल अर्थात मृत्यु उसे छोड़कर वहाँ से चली गई। वह स्वस्थ हो गया। उधर उसकी स्त्री उसके काल की प्रतीक्षा करने लगी, परंतु जब उसने देखा कि वह पुष्प वाटिका नहीं सूख रही है तो उसको अत्यंत ही आश्चर्य हुआ और उसने अपने पिता से बोला, पिता, आप मेरे पति को ढूंढ दीजिए, वह अभी जीवित होंगे। जब सोलहवां वर्ष व्यतीत हो गया तो देवीदास अपने मामा के साथ काशी से चल दिया। इधर उसके ससुर उसे ढूँढने लगे और अनजाने ही वह मामा भांजी से मिल गए। उन्हें आया देखकर उसके ससुर को बड़ी प्रसन्नता हुई। उन्हें अपने घर में ले आए। उस समय नगर के निवासी वहाँ इकट्ठे हो गए। सबने निश्चय किया, अवश्य ही इसी बालक के साथ कन्या का विवाह हुआ है। और बालक ने जब कन्या को देखा तो पहचान लिया और उसके उपरांत उन्होंने कन्या को बहुत सा धन देकर विदा करा। इसके बाद देवीदास अपने मामा के साथ अपनी पिता के घर पहुँचा। माता पिता ने पुत्र और पुत्रवधू को देखा और हृदय से लगाया। दोनों की आँखों में आँसू की धारा बह उठी। पुत्र और पुत्रवधू की खुशी का ठिकाना न रहा। धनेश्वर ने बड़ी भारी उत्सव को किया और ब्राह्मणों को बहुत सी दान दक्षिणा दी। श्री कृष्ण जी कहने लगे, इस प्रकार धनेश्वर बत्तीस पूर्णमासियों के व्रत से पुत्रवान हुआ। जो भी स्त्रियाँ इस व्रत को करती हैं वे जन्म जन्मांतर के वैधव्य के दुख को नहीं भोगती और सदैव सौभाग्यवती रहती हैं। यह मेरा वचन है, इसमें कोई संदेह नहीं मानना। यह व्रत पुत्र पौत्र को देने वाला, संपूर्ण मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला है। बत्तीस पूर्णमासी व्रत करने से सब प्रकार की इच्छाएँ पूरी होती हैं। जय बोलो भोलेनाथ शिव भगवान की जय।
तो दोस्तों, आज मैं उम्मीद करती हूँ इस तरह से पूर्णमासी का व्रत करने की विधि आपको अच्छी लगी होगी या विधि अच्छी लगी है। आज का उपाय पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए। Neeta Vikram चैनल पे इसी प्रकार बने रहिए। अगली बार फिर आपसे मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों। अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। जय माता रानी।